Hello everyone, today we are going to share the concentration activity. How to increase the concentration of kids? Okay, how to increase the concentration of kids? This is how we see concentration activity through concentration. So, the first activity is grain sorting activity. What do we do in this activity? What do we do? Grainings लेने हैं. I have ground nut and pea and turr. Three types of grains. लेने हैं. आपके चोईस से आप कुण से भी grains ले सकते हो. लेकिन ध्यान रहे कि छोटे grains ना ले. क्योंकि बच्चे नाक और कान में वो grains डाल सकते हैं. Okay, so, मैंने ground nut, pea और तूर लिया है. Okay, हमें ये grains को क्या करना है? बच्चों को ऐसे sort करने के लिए बोलना है. इससे बच्चों का concentration बढ़ेगा. Okay, लेकिन grains बढ़े वाले लेने हैं. Is this type. Okay, so, first activity is grain sorting activity. Then, second activity is जो shoes होते हैं. बच्चे जो shoes पहिमते हैं, वो बच्चों को जो shoes की जो lace होती हैं, वो डालने के लिए बोलना है. Shoes बराबर डाले चाहिए, ये बात ज्यादा important नहीं है, लेकिन बच्चे किस तरहा से वो lace डालते हैं, ये important है. तो ये activity वीक में एक बार बच्चों को करने के लिए बोलना है, ओके, then third activity है, मैंने ऐसे, मैंने ऐसे dot निकाले हैं, ये dot में बच्चों को, बच्चों को lines, simple simple lines बनाने के लिए बोलना है. अगे, now third activity is, ये activity में क्या करना है, third activity कौन सी है, बिंदी, इसमें क्या करना है, मैंने dots बनाए हैं, उट्स dots पर बच्चों को line बनाने के लिए बोलना है, simple simple, जैसे मैंने ये standing line बनाई है, वैसे ही बच्चों को भी, ऐसे standing line बनाने के लिए बोलना है, okay, now, fourth activity is, बीट्स रहते है, ऐसे बीट्स रहते है, वो बच्चों को thread में डालने के लिए बोलना है, ऐसे, thread में डालने के लिए बोलना है, ऐसे, ये बीट्स मार्केट में मिलते है, ये बीट्स बच्चों को thread में डालने के लिए बोलना है, ये बीट्स बच्चों को counting करना भी आएगा, और उनका concentration भी बढ़ेगा, ओके, I hope you all are understand, so parents आपको बच्चों को concentration बढ़ाने के लिए, grain sorting activity, देन बिंदी पर simple-simple lines बनाने के activity, और बच्चों को shoes, shoes में lace डालने के activity और beads activity, ये activity आपको घर में करने के लिए बोलना है, ओके, thank you.